इसका चलो अभी इसके बाद देखो ये जो हमारे डायमेंशन वाले कंसेप्ट क्लियर हो गए। अब इसके बाद क्या पढ़ना है, तो अभी बच्चों पढ़ना है भाई, मतलब सिग्निफिकेंट दो पार्ट में मैंने डिवाइड कर दिया है, जो डायमेंशन से जितने जुड़े हुए सवाल थे ये कवर करवा दिए। अभी कौन से सवाल है, significant digit measurement and significance वाले क्वेश्चन जो पूछे गए सवाल है PYQ में, बराबर, ठीक है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या, देखो यहाँ पे थोड़ा क्वेश्चन में बच्चों ऐसा क्वेश्चन थोड़ा ऊपर की तरफ शिफ्ट हो गया, पर मैं आपको क्वेश्चन बता देता क्या मैक्सिमम एरर फाइंड करनी है। दो JEE 2022 का सवाल, in the measurement resistance, resistance में एरर फाइंड करनी है, करंट में एरर फाइंड करनी है, टाइम में एरर फाइंड करनी है। फॉर which मतलब वो एरर आपको दिया है, क्या दिया है, वन रेजिस्टेंस में वन परसेंटेज एरर दिया है, करंट में टू परसेंट दिया है, टाइम में थ्री परसेंटेज दिया है, तो आपको फाइंड करनी है मैक्सिमम परसेंटेज एरर हीट में। तो पहले हीट एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, देखो हीट एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, आई स्क्वायर आर टी होता है, बराबर। अब देखो करंट में रेजिस्टेंस में कितने परसेंटेज एरर दिया है, तो उसकी वन परसेंटेज दिया है, बराबर। करंट में कितने परसेंटेज एरर दिया है, तो करंट में बच्चों दिया है टू परसेंटेज दिया। टाइम में कितने परसेंटेज एरर दिया तो टाइम में क्या दिया है, थ्री परसेंटेज दिया है, ठीक है। तो अब देखो इसको यहाँ पे हम percentage error in H is equal to, अब देखो इसको डायरेक्ट कर रहा बच्चों समझ में आना चाहिए, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो टू आगे आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ कुछ नहीं है तो यहाँ वन तो आगे लेना है, तो उसमें क्या आएगा, एरर ऑलवेज ऐड होती है, तुम लोग जानते हो टाइम में परसेंटेज एरर टी, बराबर। ये कंसेप्ट क्लियर कर चुके हैं। एच की परसेंटेज एरर, तो देखो आई का कितना परसेंटेज दिया है, तो आई में बच्चों टू परसेंटेज दिया तो टू लिख दिया। रेजिस्टेंस में कितना परसेंटेज दिया, तो रेजिस्टेंस में बच्चों वन परसेंटेज दिया है। टाइम की बात करें तो टाइम में कितना है, थ्री परसेंटेज दिया है। अब देखो तो टू टू जा four plus one plus three, तो four three seven eight percentage, आठ एट परसेंटेज है, तो ये वाला आंसर सही है, ठीक। तो कौन सा, डी फॉर दिल्ली वाला, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहते हैं, दो रेजिस्टेंस को पैरेलल कनेक्ट किया, क्या किया, पैरेलल कनेक्ट किया। देखिए पहले आगे आर वन बराबर बच्चों आपको दिया है, क्या दिया है, फोर प्लस और माइनस जीरो पॉइंट एट ओहम है, बराबर। तो ये मीन वैल्यू, उसमें इतनी ट्रू वैल्यू, ट्रू वैल्यू इतनी एरर ज्यादा भी आ सकती है, उतनी एरर कम भी आ सकती है। दूसरा वाला क्या दिया, are to बराबर दिया है फोर प्लस और माइनस जीरो पॉइंट फोर ओहम दिया है, तो उतनी जीरो पॉइंट फोर ज्यादा भी आ सकती है, उतनी कम भी आ सकती है। तो आपको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बताना है विथ एरर, विथ एरर। तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस नॉर्मल तो आपको पता चल जाएगा भाई आर इसका अगर मैं बोलूं तो दोनों को पैरेलल कनेक्ट करूंगा तो वन ट्रू वैल्यू के फोर एंड फोर पैरेलल कनेक्ट किया तो आर बराबर क्या आएगा, टू ओम आएगा। बट ये तो ट्रू वैल्यू आई, पर विथ एरर हमको बतानी है, विथ एरर बतानी। देखो टू वाला ये भी है, ये भी है, बी और डी में से कौन सा आंसर सही होगा, विथ एरर बतानी है। तो इसके लिए आपको विथ एरर पहले फॉर्मूला लिख देते one by R one, sorry one by R equal to one by R one plus one by R two with error बताएगी तो ये देखो ऊपर जाएगा, आर वन माइनस वन आएगा, आर टू माइनस वन आएगा। अब देखो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे तो माइनस वन आएगा, ठीक है। अब ये तो ये क्या आएगा अभी ये डेल्टा आर मतलब आर में जितना चेंज होगा, और ये माइनस वन आगे आएगा तो क्या आएगा आर का माइनस टू हो जाएगा। अब देखो इसको फिर ये माइनस वन आगे आएगा तो आर में कितना चेंज आएगा तो डेल्टा आर वन, उसमें यहाँ पे आगे चला गया तो यहाँ एक पावर कम हो जाएगा, उसमें से हमको सब्ट्रैक्ट करना माइनस वन, यहाँ फिर से अगेन माइनस वन, इसको क्या आएगा डेल्टा आर टू, और यहाँ कम हो गया तो are to का क्या आएगा माइनस टू पावर आएगा, बराबर। अब ये पढ़ा था ना एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएट करेगा तो बच्चों क्या आएगा इसका टू एक्स, अगर ये डी एक्स ऐसा फॉर्म है टू एक्स डी एक्स, तो टू क्या आएगा आगे आएगा, तो यहाँ जो था वो आगे आ गया, उसमें एक पावर कम कर देना है, तो उसमें एक अगर माइनस वन में से माइनस वन निकल माइनस टू, और डेल्टा आर मतलब क्या आएगा डी एक्स, और एक्स में कितना चेंज हो रहा है वो देखो। अब सब जगह माइनस वन है तो कट जाएगा बच्चों, ये minus one minus one minus one cut हो गया, इसको नीचे ले लो delta R upon R square equal to क्या आएगा डेल्टा आर वन अपॉन क्या आएगा आर वन का स्क्वायर आएगा नीचे, या डेल्टा आर टू अपॉन क्या आएगा are to का स्क्वायर आएगा। अब देखो हमको क्या डेल्टा आर वन आपको दिया, एरर में कितना चेंज है zero point eight, R one का स्क्वायर फोर का स्क्वायर क्या आएगा सिक्सटीन आएगा, यहाँ पे डेल्टा आर टू बराबर क्या दिया बच्चों जीरो पॉइंट फोर दिया है, टू का स्क्वायर क्या आएगा सिक्सटीन आएगा, नीचे बेस सिक्सटीन है, सिक्सटीन है, ऊपर zero point eight plus zero point तो वन पॉइंट टू हो जाएगा, नीचे delta R upon R square, two का स्क्वायर क्या होगा फोर आ जाएगा, फोर उधर चला गया तो क्या होगा प्लस हो जाएगा। तो देखो कुछ इस तरह से होगा, कुछ इस तरह से देखो सिक्सटीन फोर फोर जा सिक्सटीन तो जीरो पॉइंट थ्री ओहम आ गया। तो देखो आर बराबर तो क्या आएगा टू प्लस और माइनस जीरो पॉइंट थ्री ओहम, ये वाला आंसर है। कौन सा आंसर मैच कर लो, ये वाला है हमारा, बराबर। कैलकुलेशन, बस कैलकुलेशन का पार्ट है, बस ये वाला है। अब बच्चों देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, JEE 2021 का सवाल है। Y का फॉर्मूला आपको दिया y equal to M square R raise to minus four, G का x L का माइनस थ्री बाई थ्री पावर है। तो आपको किसका डायमेंशन फॉर्मूला निकालना है, डायमेंशन सॉरी आपको x और पाई की वैल्यू आपको परसेंटेज एरर दिया है। देखो परसेंटेज एरर y में कितनी परसेंटेज एरर दिया है बच्चों, y में कितनी परसेंटेज एरर दिया है एटीन परसेंटेज दे दिया है। देखो m में कितने परसेंटेज दिए थे, मास में कितना परसेंटेज दिया है, तो मास में बच्चों वन परसेंटेज दिया है। और कौन सा टर्म में आर में कितना परसेंटेज, तो जीरो पॉइंट फाइव परसेंटेज चेंज हो रहा है। एल में कितना परसेंटेज चेंज हो रहा है, ये एल में बच्चों के हो रहा है फोर परसेंटेज देखो चेंज हो रहा है। और पी में, पी में कितना परसेंटेज हो रहा है, और R A Y M R L और जी सॉरी, उसके बाद क्या जी में कितना परसेंटेज रहता है, जी में पी परसेंटेज दिया है। ये वाला एल टर्म है, ये वाला एल है, ठीक है। अब देखो आपको फॉर्मूला लिख देता हूँ, y बराबर क्या होगा, m square r S to minus four, g का x, l का माइनस थ्री। इसको जो माइनस वाले टर्म में नीचे ले ले तो प्लस हो जाएगा। Y equal to m square, देखो g का x पावर, ये बच्चों नीचे हो गया तो प्लस हो गया, l का प्लस हो गया, बराबर। अब देखो परसेंटेज एरर निकालनी हो तो एरर हमेशा ऐड हो गई है तो तुम लोग जानते हो, तो y में परसेंटेज एरर जो पावर को आगे ले लेना होता है टू में, मास में परसेंटेज एरर प्लस x आगे ले लिया तो g में परसेंटेज एरर प्लस बराबर, फिर फोर फोर आगे ले लेंगे तो r में परसेंटेज एरर प्लस बराबर, थ्री बाई टू आगे ले लेंगे तो क्या है L में परसेंटेज एरर। अब देखिए y में परसेंटेज एरर निकालनी है, देखो y में कितनी बच्चों एटीन परसेंटेज है, टू, m में कितना परसेंटेज तो वन परसेंटेज है, x g में कितने परसेंटेज है तो g में p है, r में कितने परसेंटेज तो r में बच्चों जीरो पॉइंट फाइव, मतलब जीरो पॉइंट फाइव को मैं ऐसे लिख दिया, चलो अभी जीरो पॉइंट फाइव लिख दिया, थ्री बाई टू, एल में कितना परसेंटेज है, देखो एल में कितना आ रहा है तो एल में फोर परसेंटेज आ रहा है, एटीन। अब यहाँ पे आगे वाला पार्ट इधर कर देता हूँ, एटीन बराबर बच्चों two plus P X plus P X आ गया, ये फोर वन बाई टू मतलब ये टू हो जाएगा, और ये क्या होगा टू टू जा फोर और ये थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, six plus two eight plus two P X बराबर क्या एट आ गया, पी एक्स की वैल्यू एट आ गई। अब देखिए कौन से दो मल्टीप्लाई करोगे तो एट आएगा, पी और एक्स का मल्टीप्लीकेशन एट आ रहा है, पी और एक्स का मल्टीप्लीकेशन हमारा आ रहा है, देखो या पी और एक्स की वैल्यू दिया है तो फाइव टू जा टेन आएगा, ये भी नहीं है, फोर थ्री जा ट्वेल्व आएगा, ये भी नहीं है, एट टू जा सिक्सटीन आएगा, ये भी नहीं होगा, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट को मैं सिक्स से डिवाइड करूंगा, forty eight divide by six, forty eight divide by six, ये फोर्टी एट डिवाइड बाई सिक्स करेंगे तो क्या आएगा, एट आंसर आएगा, ये वाला एट, ठीक है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन होगा, ये वाला डी फॉर दिल्ली वाला होगा, ठीक है। समझ में आ रही बात सबको, ओके आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन JEE 2021 का क्या है, टी देखो टाइम पीरियड का फॉर्मूला दिया, टी बराबर two pi root L upon G, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एरर आ रही है पेंडुलम में, एक्यूरेसी वन मिलीमीटर तक मेजर कर सकता है। देखिए तो डेल्टा यहाँ पे इसको अगर मैं फॉर्मूला में एरर में बताऊंगा एरर कितनी एरर तक आए तो डेल्टा एल बराबर बच्चों लिख देगा वन मिलीमीटर, अगर इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करें तो zero point one centimetre. Formula T बराबर two pi root L upon G है, two pi root L upon G है। हमको जी में एरर निकालनी है तो जी को सब्जेक्ट बनाएंगे तो दोनों तरफ स्क्वायर कर देते, तो टी स्क्वायर इक्वल टू क्या है four pi square L upon G है। जी में एरर निकालनी है तो जी का इक्वल टू बचेगा four pi square L upon क्या आएगा टी स्क्वायर आएगा, बराबर। जी में एरर निकालनी है तो देखो पर ये फॉर्मूला जानते हो, परसेंटेज एरर इन जी, ये काम करो फ्रैक्शन एरर से करते, delta G upon G is equal to क्या होगा, ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट का हमको कुछ काउंट नहीं करना है तो delta L upon L plus two time delta T upon T आएगा, बराबर। अब देखो डेल्टा एल कितना दिया है तो डेल्टा एल बच्चों जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर है, उसको अगर मैं ये नीचे टेन सेंटीमीटर है टू, डेल्टा टी क्या दिया वन सेकंड है, नीचे हंड्रेड है, एलसीएम हंड्रेड आएगा, ऊपर इसको मेरे को टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो वन हो जाएगा, ये टू हो जाएगा three by hundred delta G upon G. इसको अगर परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो डेल्टा जी अगर परसेंटेज है जी तो डेल्टा अपॉन जी को कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, हंड्रेड से करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी है कि थ्री बाई हंड्रेड को मैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो ये बच्चों परसेंटेज में आएगा हंड्रेड हंड्रेड कैंसिल हो गया थ्री परसेंटेज। तो कौन सा आंसर होगा, ये वाला, ये फॉर अहमदाबाद वाला आंसर रहेगा, बराबर। चलो बच्चों नेक्स्ट जेई 2021 का ही सवाल है, कौन सा है, जेड। देखो इक्वेशन दिया है जेड बराबर A square B cube upon root C D cube. अब आपको परसेंटेज बताइए एरर, देखो ए में कितनी परसेंटेज एरर आ रही है, परसेंटेज एरर बराबर टू परसेंटेज दिया है। बी में कितने परसेंटेज एरर आ रही है, तो बी में कितना वन पॉइंट फाइव परसेंटेज दिया है, बराबर। सी में कितने परसेंटेज आ रहे हैं, तो सी में बच्चों दिया है फोर परसेंटेज दिया है। और डी में कितना, अरे यार सी बराबर जा रहे हैं, चलो डी में कितना परसेंटेज दिया है, बराबर डी में दिया है टू पॉइंट फाइव परसेंटेज दिया है। तो आपको किसमें एरर बतानी है, ए में आपको जेड में बतानी है। तो जेड देखिए इक्वेशन क्या दिया है बच्चों, देखो इक्वेशन लिख दे जेड बराबर ए स्क्वायर बी का टू बाई थ्री पावर, यहाँ पे सी का कितना पावर का कुछ नहीं वन बाई टू लिख सकते हैं उसको, डी का क्या लिख सकते हैं थ्री लिख सकते हैं, बराबर। अब ये परसेंटेज है जेड, तो टू आगे ले लेंगे तो percentage error in A plus, ये टू बाई थ्री आगे ले लेंगे तो क्या आएगा percentage error in B plus, देखिए वन बाई टू आगे ले लेंगे तो बच्चों क्या आएगा percentage error in C plus, three को आगे ले लेंगे तो क्या आएगा परसेंटेज, ठीक है। अब फिर क्या कैलकुलेशन रख दिया, फिर वैल्यू रखनी, क्या रखनी है नॉर्मल वैल्यू रखनी है और ये हमको कैलकुलेट कर देना है। देखो जो परसेंटेज एरर निकालनी है तो जो पावर होगा वो आगे निकल जाएगा और ये परसेंटेज एरर हो जाएगा, बराबर। ये हम पढ़े थे, बराबर। देखो देखो ए में कितना परसेंटेज दिया है तो बच्चों टू परसेंटेज दिया है, बराबर। अब देखिए टू बाई थ्री, बी में कितना परसेंटेज दिया है तो बी में बच्चों वन पॉइंट फाइव दिया है, ठीक है, plus one by two. C में कितना दिया है तो सर फोर दिया है, और डी में कितना दिया है तो डी में टू पॉइंट फाइव दिया है। बाद में परसेंटेज ऐसा होता, चलो ये वाला परसेंटेज परसेंटेज और ये परसेंटेज है, देखो टू टू जा फोर परसेंटेज बच्चों, ये थ्री हो गया वन परसेंटेज आएगा, ये टू परसेंटेज आएगा और ये सेवन पॉइंट फाइव आएगा। ऐड करो ये five five two seven seven fourteen point five percentage आया, फोर्टीन पॉइंट फाइव। देखो कौन सा ऑप्शन है, ये वाला लग रहा है, ये वाला, ये वाला हमारा डी वाला, ठीक है, डी वाला आंसर है। समझ मारी बात सबको, बराबर।
फिर बच्चों कौन सा JEE 2020 का सवाल है, क्या कहता है देखो आपको यहाँ पे पहले पेंडुलम दिया है, ग्रेविटी एक्सेलरेशन दिया है, बराबर, उसका लेंथ दिया है, उसका देखो टाइम पीरियड की बात की पेंडुलम का, तो उसका फॉर्मूला तुम लोग जानते हो क्या फॉर्मूला होता है बच्चों, टी बराबर two pi root L upon G होता है, ये फॉर्मूला होता है हमारा। वहां पे ये टी टाइम पीरियड है, एल लेंथ ऑफ पेंडुलम है, जी ग्रेविटी एक्सेलरेशन है। हमको जी में बतानी, जी की बात करनी है तो जी को सब्जेक्ट बनाएंगे तो टी स्क्वायर इक्वल टू क्या आएगा, देखो फोर पाई स्क्वायर अपॉन क्या होगा, एल अपॉन जी हो जाएगा। देखो जी बराबर क्या आएगा तो four pi square L upon T square आएगा। तो जी में परसेंटेज एरर निकालनी है, बराबर। तो अब देखो अब उसके लिए क्या होगा, देखिए सबसे पहले क्या दिया, लेंथ ऑफ पेंडुलम एल बराबर क्या दिया है तो 25 सेंटीमीटर दिया है, तो 25.0 सेंटीमीटर। देखो एल में 25.0 दिया है, एल में एरर कितनी आई पता नहीं, पर एल का देखो यहाँ लिस्ट काउंट क्या होगा 0. ये स्केल का लिस्ट काउंट क्या हो सकता है 0.1 सेंटीमीटर तक मेजर कर सकता है। देखो 25.0 है तो इसमें डेल्टा एल मतलब एल में कितनी एरर आ सकती है तो 0.1 सेंटीमीटर तक आ सकती है, बराबर। टाइम में देखो टी बराबर वन सेकंड, तो टाइम में एरर कितना दिया है तो वन सेकंड दिया है। टाइम पीरियड क्या दिया है तो आपको दिया फिफ्टी सेकंड दिया है, बराबर। तो आप देखो ये बस यही वैल्यू निकालनी है। तो देखो इसका फॉर्मूला आएगा delta G upon G is equal to four pi square constant का, कांस्टेंट का कुछ नहीं लिखेंगे, is equal to delta L upon L plus two आगे ले लेंगे तो डेल्टा टी अपॉन टी। अब वैल्यू रख देते हैं बराबर, डेल्टा एल की वैल्यू कितनी दिया है देख सकते हो, डेल्टा एल बराबर जीरो पॉइंट वन दिया है तो वन रख देते हैं, जीरो पॉइंट वन नीचे क्या लिख देंगे, एल की क्या आएगा twenty five plus delta T कितना दिया है तो डेल्टा टी बच्चों वन दिया है, ये टाइम कितना दिया है फिफ्टी दिया है। परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, हंड्रेड से करेंगे। देखो ये दोनों का एलसीएम क्या है फिफ्टी हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव टू जीरो पॉइंट टू हो जाएगा प्लस टू हो जाएगा। तो देखो इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो परसेंटेज जी में इसको कितने से हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फिफ्टी टू जा two point two multiply two percentage तो क्या आएगा four point four percentage, four point four percentage कौन सा वाला ऑप्शन होगा, सी, ये वाला आंसर है हमारा सी वाला, बराबर, देख सकते हो तुम लोग। फिर बच्चों कौन सा JEE 2018 का सवाल है, सेम परसेंटेज एरर का सवाल है, क्योंकि सेम क्वेश्चन इसीलिए हमने लिए क्योंकि आपको अभी कंसेप्ट मजा आ जाए, क्योंकि अभी परसेंटेज एरर के तो जितने परसेंटेज एरर के सवाल है उतने ले लिए, बराबर। तो उसके पहले डायमेंशन वाले जितने सवाल थे वो ले लिए, सेम मेथड के आ जाएगा तो और मजा आएगा सोल्व करने में। तो फिर से वीडियो पॉज करिए, खुद से ट्राई करिए बच्चों। ए बराबर पी क्यूब आर, देखो ये आपको फॉर्मूला दिया है, क्या दिया, ए बराबर पी क्यूब ये आर ई रूट के अंदर है, थोड़ा यहाँ थोड़ा करेक्शन हो गया है, और ये एस वो रूट के अंदर नहीं है, बराबर। अब देखो चेक कर, डेटा क्या दिया है, परसेंटेज एरर पी बच्चों दिया है, परसेंटेज 0.5 परसेंटेज दिया है, बराबर। और क्यू में क्या परसेंटेज दिया है बच्चा लोग, क्यू में परसेंटेज दिया है वन परसेंटेज दिया है। आर में क्या परसेंटेज दिया है तो बच्चों थ्री परसेंटेज दिया है। और आर में, अरे सॉरी, और एस में, एस में क्या परसेंटेज दिया, वन पॉइंट फाइव परसेंटेज दिया है, बराबर। अब यहाँ पे ये फॉर्मूला से हम एरर निकालते हैं, देखो तो ये किसका फॉर्मूला क्या होता है, percentage error in A is equal to percentage error in P plus three आगे ले लेंगे तो बच्चों क्या आएगा, क्यू में परसेंटेज एरर प्लस यहाँ वन बाई टू, ये आर मतलब क्या है उसका वन बाई टू पावर होता है, तो वन बाई टू में एरर हमेशा ऐड होती है बच्चों, एरर हमेशा ऐड होती है, याद रखना है तुम लोग को। प्लस एस में परसेंटेज एरर, बराबर। अब वैल्यू पुट कर देते, पी में परसेंटेज एरर कितनी आ रही है तो सर 0.5 परसेंटेज दिया है तो पुट कर दो, प्लस क्यू में कितनी परसेंटेज एरर है तो बच्चों वन परसेंटेज एरर है, वन पुट कर दो, प्लस वन बाई टू are में कितने परसेंटेज दिया है देखो तो थ्री परसेंटेज दिया है तो पुट कर दो, प्लस एस में कितनी परसेंटेज दिया है तो बच्चों वन पॉइंट फाइव दिया है तो पुट कर दो, ये वाला परसेंटेज, बराबर। तो zero point five plus three plus one point five plus one point five, तो one point five one point five ये थ्री हो गया, बराबर। सही जा रहे हैं भाई, बराबर सर, ओके। One point five three three six हो गया, सिक्स पॉइंट फाइव आंसर आ रहा है, इस सबका मिला गया है सिक्स पॉइंट फाइव परसेंटेज आ रहा है बच्चों, सिक्स पॉइंट फाइव मतलब क्या होगा, ये वाला आंसर आएगा। समझ में आ रही बात सबको? देखिए फिर बच्चों जेई 2016 का सवाल क्या दिया है, देखिए एरर का क्वेश्चन है। देखो टाइम हंड्रेड ओसिलेशन हो रहा है, ओसिलेशन का टाइम Measurement करें तो चार बार टाइम Measurement किया है। टी वन बराबर क्या है नाइन्टी सेकंड आपको दिया है, टी टू बराबर क्या दिया तो नाइन्टी वन सेकंड दिया है, टी थ्री बराबर क्या दिया है तो नाइन्टी फाइव सेकंड आपको दिया है, और टी फोर बराबर क्या दिया है नाइन्टी टू सेकंड दिया है। ये सवाल दिया है, बराबर। और क्या पूछ रहे हैं, टाइम में कितनी एरर आ रही है, तो टाइम मेजर में मिनिमम ये कितना एरर मेजर कर सकते हो, डेल्टा टी बराबर वन सेकंड, ये पेंडुलम मिनिमम वन सेकंड तक Measurement कर सकते कर सकते हैं, मतलब उसका लीस्ट काउंट कह सकते हैं वन सेकंड। तो मैक्सिमम एरर यहाँ पे हमारी ये कहते हैं डेल्टा टी वन सेकंड आ रही है, बराबर। अच्छा, तो आपको क्या पूछा है, तो टाइम बतानी है, रिपोर्टेड मीन टाइम। अब इसमें हमको टाइम की मीन टाइम बतानी है, तो क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, सभी का एवरेज निकालेंगे T one plus T two plus T three plus T four divide by four. तो एरर में भी इसकी एरर, इसकी चारों की एरर का भी मीन निकालेंगे, चारों इसकी एब्सोल्यूट एरर T1 फाइंड करेंगे, इसकी डेल्टा T1 फाइंड करेंगे हम लोग, डेल्टा T2 फाइंड करेंगे, डेल्टा T3 फाइंड करेंगे बच्चों, और डेल्टा T4 फाइंड करेंगे। फिर चारों का क्या करेंगे, मीन निकाल देंगे हम लोग, क्या करेंगे, चारों का मीन निकालेंगे, ठीक है। तो देखो सबसे पहले टी मीन इक्वल टू क्या है बच्चों, T one plus T two plus T three plus T four को कितने से डिवाइड करेंगे सर, फोर से डिवाइड करेंगे बच्चों। तो टी वन की वैल्यू कितनी दिया है सर, नाइन्टी दिया है। ये बच्चों कितनी दिया है तो सर नाइन्टी वन दिया है। ये कितनी दिया है तो नाइन्टी फाइव दिया है, और ये वाले कितनी दिया आपको, नाइन्टी टू दिया है। उसको कितने से डिवाइड करना है, फोर से करना है हमको। नाइन्टी प्लस नाइन्टी वन जो क्या है वन सेवन एट हो जाएगा, और ये क्या है थ्री सिक्स, इसको फोर से डिवाइड किया फोर नाइन नाइन्टी टू आ गया। तो ट्रू वैल्यू क्या आई, नाइन्टी टू सेकंड आई, ट्रू वैल्यू नाइन्टी टू सेकंड आई। तो देखो चारों चार ऑप्शन में नाइन्टी टू तो है ही मेरे पास। तो अभी हमको एरर चेक करना है, ठीक है। तो ये अब delta T one absolute error delta T one, तो उसकी फॉर्म में क्या होगा, T mean minus T one होगा, true value minus measure value. तो 92 में तो क्या आएगा, टू सेकंड आएगा, डेल्टा टी टू टू आएगा, टी मीन तो 92 माइनस तो वन सेकंड आएगा, delta T three T mean minus तो क्या आएगा, नाइन माइनस थ्री सेकंड आएगा, delta T four T mean तो 92 माइनस जीरो सेकंड आएगा, बराबर। अब ये एब्सोल्यूट एरर है delta T delta T two date, तो हमको अभी मीन एब्सोल्यूट एरर निकालनी, मीन एब्सोल्यूट एरर निकालनी है तो डेल्टा टी मीन आएगा। इसको मैं ऐसा भी बार से भी रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, बराबर delta T delta T mean. इसके लिए क्या है, सबको ए, सभी एरर को बच्चों मोड करके ऐड कर दो, एरर हमेशा ऐड होती है हमारी, तब तुम लोग जानते हो, ठीक है। Delta T four divide by क्या करेंगे, फोर करेंगे, डिवाइड बाय फोर, मोड करके हमको करना है बच्चों। डेल्टा टी वन तो क्या आएगा, टू आएगा, प्लस ये क्या आएगा, और ये one plus minus three plus क्या दिया है तो जीरो डिवाइड बाय फोर करेंगे, two plus three six, six six क्या हो गया, ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व नहीं सॉरी सिक्स हो गया हमारा, ये वाला सिक्स बाई फोर, ये क्या आएगा six by four one point five हो, वन पॉइंट फाइव। तो अब देखो हमारा आंसर क्या है, 92 ट्रू वैल्यू प्लस और माइनस वन पॉइंट फाइव सेकंड आया, ये वाला आंसर है। पर देखो इसमें Significant Digit में भी हमको ध्यान देना है। डेल्टा टी बराबर क्या दिया है, वन सेकंड दिया है, तो यहाँ पे जो क्वेश्चन में आपको इस पर Significant Digit दिया उसके हिसाब से हमारा आंसर में भी Significant Digit होगा। यहाँ पे वन सिग्निफिकेंट में ही है, तो ये भी हमारा वन सिग्निफिकेंट में ही होगा 1.5, इसको राउंड अप करना पड़ेगा वन सिग्निफिकेंट में, तो 1.5 है, ठीक है। तो 5 है, 5 ये ऑड नंबर है, बराबर। देखो 5 हमारा क्या है, देखो 5 है तो 5 हमारा हो तो फिर क्या करने का, हमारा एक रूल था बच्चों, 5 हो तो क्या होगा, आगे का डिजिट देखने का, आगे ऑड हो तो एज इट इज लिखने का, इवन हो सॉरी ऑड हो तो एक बढ़ाने का, इवन हो तो एज इट इज. 1 है हमारा ऑड नंबर है बच्चों, इसको मैं एक राउंड अप करके क्या कर दूंगा तो 92 प्लस और माइनस 2 सेकंड आएगा, ये हमारा आंसर होगा। तो चेक कर सकते हो 92 प्लस और माइनस 2, तो कौन सा होगा, ए फॉर अहमदाबाद वाला हमारा आंसर है बच्चों, बराबर। ये हुआ हमारा आंसर हुआ, समझ में आई बात सबको, बराबर, ठीक है, डन यहाँ तक, ओके, ठीक है। अब ये जेई के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हमने किए, तो सिमिलरली बच्चों आगे के लेक्चर में फिर नेक्स्ट चैप्टर लेके आएंगे, तब तक पढ़ते रहिए, लड़ते रहिए, खुश रहिए।